हे गाइस, स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है वो एक और अभियंत्रण महाविद्यालय से आई है जो कि अरवल में मौजूद है। और इसमें जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, इसमें असिस्टेंट प्रोफेसर का कोई पद नहीं है। इसमें दो पद है, एक लैब असिस्टेंट का पद है, ठीक है, और ये जो लैब असिस्टेंट का पद है इसी को Technical Assistant भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने जो एडवर्टीजमेंट दिया है तो उस एडवर्टीजमेंट में इन्होंने बोला है कि हमें Technical Assistant की आवश्यकता है। दूसरा, इनको एक ज़रूरत है Workshop Instructor की। तो Workshop Instructor और जो हमारा लैब असिस्टेंट है, इस दो पद के लिए यहाँ पे ये बहाली आई है। और इस बहाली में मैं आपको बता दूँ कि अलग-अलग ब्रांचेस के लिए है, ठीक है, किन-किन ब्रांचेस के लिए कौन सा है। दूसरा है कि मैंने जैसा कि थंबनेल में लिखा कि कोई एग्ज़ाम नहीं है, तो एग्ज़ाम नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इसमें आपको इंटरव्यू देने की आवश्यकता है। और दूसरी चीज़ है कि इसका फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे या डायरेक्ट हम जाएंगे एग्ज़ाम देने के लिए, जो रिस्पेक्टिव डेट दिया हुआ होगा, तो ये सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, ये है राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय अरवल, ठीक है, Government Engineering College Arwal, ठीक है। यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू है जिसमें इन्होंने बोला है कि विभिन्न संकायों के लिए रिक्त पदों के विरुद्ध अतिथि तकनीकी सहायकों एवं अनुदेशकों की आवश्यकता है। अतिथि तकनीकी सहायकों एवं अनुदेशकों संबंधित आवश्यक रिक्त पद योग्यता एवं मानदेय निम्न है। अब इसमें देखिए, सबसे पहला असैनिक है, जिसको आप लोग सिविल भी जानते हैं, सिविल, इसमें अतिथि तकनीकी सहायक का पद है। उसके बाद विद्युत यानी कि इलेक्ट्रिकल, इसमें भी अतिथि तकनीकी सहायक का पद है। यांत्रिकी यानी कि मैकेनिकल, इसमें भी इसमें अतिथि तकनीकी सहायक और Workshop Instructor दोनों की ज़रूरत है इन्हें। उसके बाद देखिए आगे यहाँ पे, आगे यहाँ पे है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की, इसके लिए सिर्फ तकनीकी सहायक की आवश्यकता है। और विज्ञान एवं मानविकी के लिए अतिथि तकनीकी सहायक भौतिकी एवं रसायन विज्ञान के लिए इनको आवश्यकता है, ठीक है। तो अब ये जो लैब असिस्टेंट या Technical Assistant होता है, इसके लिए मिनिमम जो आपके पास डिग्री होनी चाहिए वो बीटेक होनी चाहिए, और वर्कशॉप जो है उसके लिए आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका है। और अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं, लेकिन इसके लिए आप एक बार जो है एआईसीटी का जो नॉर्म्स है या यूजीसी का नॉर्म्स है वो आप एक बार देख लेंगे, ठीक है। मैंने कुछ वीडियो में बताया भी है, इसके बारे में सारी जानकारी दी है, ठीक है। बाकी आप कॉलेज का जो भी मैं कॉन्टैक्ट नंबर या जो ईमेल आईडी है या जो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, उससे आप इस जानकारी को भी वहां से प्राप्त कर सकते हैं कि इसके लिए क्या योग्यता है, क्या ज़रूरी है, ठीक है।
अब दूसरी चीज़ मैं बता दूं कि इसका जो फॉर्मेट है या जो भी चीज़ है वो सब आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स होगा उसमें एक बार आप ज़रूर चेक करेंगे। अब देखिए आगे इनका क्या नियम कानून इन्होंने क्या बताया है उस चीज़ को हम लोग देख लेते हैं। अब देखिए इन्होंने कहा कि इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवारों को निर्धारित प्रपत्र में वांछित सूचना प्रविष्ट पर प्रारूप महाविद्यालय के वेबसाइट पर उपलब्ध है, यानी कि विद्यालय का, कॉलेज का जो वेबसाइट है उस पर इसका एप्लीकेशन फॉर्म अवेलेबल है। सभी प्रमाण पत्रों की स्व छाया प्रति संलग्न करके सत्रह आठ तेईस को पूर्वाह्न में साक्षात्कार हेतु आमंत्रित किया जाता है। मतलब कि आपको वो एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है, उस पर भर के उसके साथ जितने भी मार्कशीट, सर्टिफिकेट और जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उस पर सेल्फ अटेस्टेड करके एक दो सेट बना लीजिएगा और ओरिजिनल लेके आपको सीधे सत्रह आठ दो हज़ार तेईस को पूर्वाह्न में यानी कि दोपहर में आपको यहाँ पे इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है। साक्षात्कार के समय अंक पत्रों, अन्य शैक्षणिक एवं अनुभव प्रमाण पत्रों की मूल प्रतियां लाना अनिवार्य है। मतलब जो भी आप लगा रहे हैं उसका जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है वो आपको लगाना ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद बोल रहे हैं कि ये जो कार्य अनुमति बिल्कुल ही वैकल्पिक है एवं कार्यकारी व्यवस्था है जो बिना किसी पूर्व सूचना के समाप्त की जा सकती है, ठीक है। तो मतलब आपको बिना किसी सूचना के भी हटा सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आपको वो बताएंगे नहीं कि क्या है। इस कार्य अनुमति के आधार पर सेवा स्थायीकरण नियमितीकरण का दावा आप नहीं कर सकते हैं। एक चीज़ यहाँ पे गलती हुई है कि जो सत्रह आठ दो हज़ार तेईस पूर्वाहन, पूर्वाहन मतलब होता है मॉर्निंग में, यानी कि सुबह में आपको यहाँ पे इंटरव्यू के लिए जाना है। ये पूर्वाहन है, मॉर्निंग में आपको इंटरव्यू के लिए जाना है। अब उसके बाद इन्होंने कहा कि वाकई इंटरव्यू के लिए किसी प्रकार का यात्रा भत्ता दे नहीं होगा। बाकी जो सूचना है ये वेबसाइट है, इस पर आप जाके देख सकते हैं। प्रचार अभ्यास के विद्यालय अरवल। अब मैं आपको प्रिंसिपल साहब का लेटर दिखा देता हूँ जो उन्होंने डाला है। ये प्रिंसिपल साहब का लेटर है, ये लेटर नंबर दिया हुआ है जी ई सी एट नाइन सिक्स और दिनांक दो तारीख का ये लेटर निकला हुआ है जो कि एडवर्टीजमेंट में आया है। यहाँ पे वही सारी बातें लिखी हुई हैं जो मैंने अभी आपको वीडियो में बताया और यहाँ पे प्रिंसिपल साहब का साइन और मोहर किया हुआ है, ठीक है। तो इसकी सत्यता आपकी वेरीफाइड हो गई। अब एक बार मैं आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में ब्रीफ कर देता हूं कि कौन-कौन डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है, ये आपको देख लेना है वेबसाइट पे, और ये एडवर्टीजमेंट जो है ये मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। ये टेलीग्राम चैनल जो है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, उसके साथ आपको जितना भी मार्कशीट है ठीक है, वो सारा मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट, ये सारा चीज़ आपका होना चाहिए। उसके बाद तीसरा जो है, आप क्या कीजिएगा, दो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो ये आप ले लीजिएगा। तीसरा, चौथा, अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट ले लीजिएगा, आरक्षण का लाभ मिलेगा। और अगर किसी विशिष्ट जाति से बिलोंग करते हैं, ओबीसी या एससी या एसटी से, तो इसका भी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। इन सब का आप दो सेट जेरोक्स करा लीजिएगा, सब पे सेल्फ अटेस्टेड कर लीजिएगा और एक ओरिजिनल, एक जो आपका ओरिजिनल है वो आपको लेके जाना होगा। इतना डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है और फिर इंटरव्यू में आपको शामिल होना है, ठीक है। बाकी अगर इस चीज़ से जुड़ी हुई किसी जानकारी की आपको आवश्यकता है तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। जहां तक मुझसे बन पड़ेगा मैं आपकी मदद ज़रूर करूंगा। Thank you very much.